इस बात पर कई लोग विश्वास करते हैं कि अमेरिका अपने गुप्त स्थानों पर कई तरह के गुप्त एक्सपेरिमेंट्स और रिसर्चेस को अंजाम देता रहता है। कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट की माने तो उनके कुछ गुप्त स्थानों पर ऐसे प्रोजेक्ट्स पर काम किया जा रहा है जिनमें भविष्य के हथियारों का परीक्षण और विश्लेषण चलता रहता है। वो उन्हें ब्लैक प्रोजेक्ट्स के रूप में जानते हैं। इसी तरह के एक ब्लैक प्रोजेक्ट की कहानी अमेरिका के रहस्यमयी किस्सों में दर्ज है। अमेरिकन गवर्नमेंट द्वारा चलाए जा रहे इस कथित टॉप सीक्रेट Experiment का नाम है Philadelphia Experiment. जहां कुछ प्रैक्टिकल लोगों ने इसे एक झूठ के रूप में खारिज कर दिया है, वहीं इस Experiment ने कई कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट की सोच को बढ़ावा देने का काम किया है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्या है Philadelphia Experiment. आप इसे फिलहाल एक कथित नेवल मिलिट्री Experiment के रूप में जान सकते हैं, जिसे साल 1943 में अंजाम दिया गया। इस Experiment के तहत यूएस नेवी डिस्ट्रॉयर यानी अमेरिकी नौसेना की युद्ध में प्रयोग किए जाने वाले शिप यूएसएस एल्ड्रिच को अदृश्य बनाकर उसे एक अलग डायमेंशन में भेजा गया था। Philadelphia Experiment की कहानी पहली बार चर्चा में तब आई जब 55 वर्षीय एस्ट्रोनॉमर और एडवेंचरर मॉरिस के जेसप को कुछ लेटर्स भेजे गए। ये लेटर्स उन्हें जिस शख्स ने भेजे थे वो खुद को कार्लोस एलेंडे बता रहा था। लेटर्स में दी गई बेहद गंभीर जानकारी में उसने बताया कि वो कैसे यूएस नेवी शिप यूएसएस फुरुसेत में था जब उसने अपने सामने वाली शिप यूएसएस एल्ड्रिच को अचानक से गायब होते हुए देखा, जहां थोड़ी देर बाद वो फिर से वापस आ गई। अपनी इस आंखों देखी से वो दंग रह गया। एलेंडे ने सुझाव दिया कि नेवी ने शिप को गायब करने का ये काम आइंस्टाइन की यूनिफाइड फील्ड थ्योरी के आधार पर किया। आइंस्टाइन की थ्योरी के हिसाब से सभी फंडामेंटल फोर्सेस एक ही फ्रेमवर्क में काम करती हैं। लाइट को बेंड किया जाए यानी अगर उसकी स्पीड को बढ़ाने या घटाने का काम किया जाए तो इससे स्पेस टाइम पर भी प्रभाव पड़ता है। एल्ड्रिच जहाज जनरेटर्स और कॉइल्स से लैस था। कॉइल्स की मदद से शिप को इतनी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड से कवर कर दिया गया कि उससे उसके आसपास की लाइट और साउंड वेव्स पर इस तरह का प्रभाव पड़ा कि वो अपनी जगह से गायब हो गई। 28 अक्टूबर 1943 को गायब होने से कुछ ही मिनट पहले जहाज के चारों ओर कुछ हरा धुंध इकट्ठा हो गया। जैसे ही धुंध धीरे धीरे छटने लगा, ये नजर आने लगा कि यूएसएस एल्ड्रिज अपनी जगह से उसी धुंध के साथ अदृश्य हो गया। एलेंडे ने मॉरिस को जो जानकारी दी उसके अनुसार Experiment सिर्फ 15 मिनट तक ही चला, जिसमें जहाज Philadelphia पेंसिल्वेनिया से गायब होकर वर्जीनिया के नॉरफोक में टेलीपोर्ट हो गया। जैसे ही जनरेटर को बंद किया गया तो जहाज के आसपास जनरेटेड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड गायब हो गई, जिससे वो वापस अपने पहले स्थान पर आ गया। आप शायद ये सोच रहे होंगे कि आखिर Philadelphia Experiment को प्रयोग करने के पीछे क्या मकसद रहा होगा। चलिए आपको इसका जवाब भी देते हैं। Philadelphia Experiment को दूसरे विश्व युद्ध के दौरान प्लान किया गया था। इस प्रयोग को अपनाने के पीछे नौसेना का केवल इतना उद्देश्य था कि अदृश्यता की मदद से वो अपने युद्ध के हथियारों, जहाजों को दुश्मन की नजरों से छुपाकर रख सकें। हालांकि ये Experiment नाकामयाब रहा, क्योंकि ऐसा माना गया है कि इस प्रयोग में यूएसएस एल्ड्रिज के क्रू यानी जहाज पर सवार नौसैनिकों को भारी नुकसान उठाना पड़ा। कहा जाता है कि कई नौसैनिक जहाज की बॉडी में ही समा गए और कुछ पागल से हो गए, कुछ का इस दुनिया से नामो निशान ही गायब हो गया। वहीं ऐसी भी बातें फैली कि कुछ क्रू मेंबर्स की बॉडी में मानो विचित्र सा केमिकल रिएक्शन हो गया, जिससे वो कभी लोगों को दिखते तो कभी गायब हो जाते थे। एलेंडे के दावों के मुताबिक Philadelphia Experiment पर काम कर रहे वैज्ञानिक आइंस्टाइन की यूनिफाइड फील्ड थ्योरी को दूसरे स्तर पर ले गए। उन्होंने विचार किया कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और ग्रेविटी उसी क्षेत्र में है जिसमें कि लाइट और दोनों से छेड़छाड़ करने पर लाइट को बेंड किया जा सकता है, यानी उसकी स्पीड में चेंजेस किए जा सकते हैं, जिससे उसके स्पेस और टाइम में भी बदलाव होगा और जहाज को अदृश्य कराया जा सकेगा। इतनी हाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स के कारण यूएसएस एल्ड्रिज पर सवार नौसैनिकों को भारी कीमत चुकानी पड़ी। Philadelphia Experiment की ये कहानी अब कई साल से प्रसिद्ध है, लेकिन लोग आज भी ये नहीं समझ पाए हैं कि इस कहानी में आखिर कितनी सच्चाई है। खैर, आज इस मिस्ट्री को हम यहीं सुलझा देते हैं। पहले जानते हैं कि इस पूरी घटना से जुड़े यूएस नेवी के पास क्या सुराग मिले। कई लोगों ने दावा किया कि Philadelphia Experiment का ऑफिशियल नाम प्रोजेक्ट रेनबो था, लेकिन अमेरिकी नौसेना के रिकॉर्ड में ऐसे नाम के किसी भी प्रोजेक्ट का जिक्र नहीं है।
हालांकि वायुसेना ने जरूर रेनबो नाम की एक परियोजना चलाई थी। वायुसेना के प्रोजेक्ट का मकसद सिर्फ इतना था कि उन्हें एक ऐसा तरीका ईजाद करना था जिससे उनके फाइटर्स लॉकहीड you to Soviet संघ के रडार में ट्रैक ना हो पाएं। इसके अलावा नौसेना के इतिहास और हेरिटेज कमांड के दस्तावेजों में इस प्रोजेक्ट से जुड़े सुरागों को बार-बार तलाशा गया, लेकिन इस तरह के प्रयोग की जानकारी कहीं नहीं मिल पाई। यहाँ तक कि ये भी साबित नहीं हो सका कि ऐसे किसी भी Experiment में कभी यूएस नेवी ने इंटरेस्ट भी लिया हो। जहां यूएस नेवी के पास Philadelphia Experiment का कोई सबूत नहीं मिला, वहीं इस Experiment की कहानी की सच्चाई कुछ और ही थी। की गई जांचों के आधार पर ये बात सामने आई कि खुद को कार्लोस एलेंडे बताने वाले इस शख्स का असली नाम कार्ल एम एलन था। ये व्यक्ति न्यू किंगस्टन के पेंसिल्वेनिया में अपने माता-पिता के साथ रहता था। अकेले रहने के कारण कार्ल काफी कल्पनाएं करने लगा था। उसकी एक विचित्र आदत ये भी थी कि वो जो भी किताब पढ़ता था उस पर एडिशनल नोट्स और कमेंट्स जरूर लिखता था। ऐसे ही एक बार यूएफओ के बारे में एक किताब पढ़ते समय उसने Philadelphia Experiment की कहानी लिखी, जिसमें उसने खुद को पास के जहाज पर सवार कर रहे व्यक्ति के रूप में पेश करा। किए गए उसके कई दावों में से ये भी रहा कि एल्बर्ट आइंस्टाइन ने उसे पर्सनली तकनीकी ज्ञान की शिक्षा दी है। अपनी अजीब आदत के चलते कार्ल ने कार्लोस एंडे के रूप में अपनी टिप्पणियों पर साइन किए और इसे यूएस नेवी के नेवल रिसर्च ऑफिस में भेज दिए, जहां पर इस कहानी से उत्साहित अधिकारियों ने कहानी की कई कॉपियां तैयार करके अपने अन्य डिपार्टमेंट्स में सर्कुलेट की ताकि इस कहानी का जानकार कोई हो तो वो सामने आ सके और दूध का दूध पानी का पानी हो सके। कुछ कॉपीज लीक हो गई और कहानी पूरी दुनिया में फैल गई। इस कहानी पर एक फिल्म भी बनाई गई, जिसके बाद कई लोग खुद को प्रयोग में बचे हुए नौसैनिक बताने लगे। हालांकि ये जाहिर था कि लाइमलाइट पाने के लिए ये सब कुछ सरफिरों द्वारा किया जा रहा था। Philadelphia Experiment की ये कहानी एक धोखे के अलावा और कुछ साबित नहीं हुई, क्योंकि नौसेना के रिकॉर्ड और शिप लॉग्स के मुताबिक यूएसएस एल्ड्रिज और यूएसएस फुरुसेथ उस समय अपनी अपनी ड्यूटीज में व्यस्त थे। किसी को भी इस अजीब और गरीब Experiment का कोई ज्ञान ही नहीं था। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।